हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग बात करेंगे time independent Schrodinger wave equation की। हम लोग time dependent Schrodinger wave equation देख चुके हैं। तो अगर आपको ये चैनल पे वीडियोस अच्छे लग रहे हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस video को लाइक कीजिएगा। तो हम लोग यहाँ पे मैं मान के चल रहा हूँ कि हम लोगों को time dependent Schrodinger wave equation के बारे में पता है, Energy operator के बारे में पता है और Wave function के बारे में पता है, क्योंकि जहाँ से हम लोगों ने Time dependent Schrodinger वेव को ख़त्म किया था, जो आखिरी इक्वेशन आई थी, वहीं से हम लोग शुरुआत करेंगे time independent Schrodinger wave equation के निकालने की। तो इससे पहले मैं शुरुआत करूँ video की, मैं कुछ applications of Schrodinger wave equation बता देना चाहता हूँ जो हम लोग आने वाले वीडियोस अपलोड करेंगे। तो पहला है वन डी बॉक्स में पोटेंशियल निकालना, दूसरा स्टेप पोटेंशियल और वन स्टेप पोटेंशियल, तीसरा Rectangular Box में पोटेंशियल और तीसरा Deep potential. तो ये सारे चार एप्लीकेशंस हैं Schrodinger wave equation के video में, जो कि बीएससी में थर्ड ईयर फाइनल ईयर में पूछे जाते हैं। तो इस video को हम लोग आते आगे आने वाले समय में अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं कि time dependent Schrodinger wave equation one D में हम लोग ने लिखा हुआ है minus h cut square upon two m del two psi upon del x square plus v psi is equal to I I h cut into del upon del t into psi. यहाँ पे जो साई Wave function है वो पोजीशन और टाइम के साथ में वेरी कर रहा है। तो जस्ट साई है Wave function, हम लोग उसको इंडिपेंडेंटली भी लिख सकते हैं। Psi is a function of position into psi phi is a function of time. और हम लोग ये भी जानते हैं जो I h cut del by del t into psi is equal to E psi भी होता है। यहाँ पे ई साई जो है वो Energy operator है। तो यहाँ पे हम लोगों जो इक्वेशन टू और थ्री की वैल्यू है इक्वेशन वन में पुट कर देंगे तो हम लोगों का इक्वेशन कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। जब हम लोग इसको देख सकते हैं आप, जो फाई टी है उसको हम लोगों ने बाहर निकाल लिया क्योंकि वो एज अ कांस्टेंट काम कर रहा है। और यहाँ पे जो डेल था वो डी की तरह क्यों बदल गया, क्योंकि अब वो जो साई है Wave function वो सिर्फ एक्स पे डिपेंड कर रहा है। और ऊपर जैसा कि आप देख सकते हैं वो पार्शियल डिफरेंशिएशन हम लोग लिखा था क्योंकि Wave function तब एक्स और टी टाइम के रिस्पेक्ट में दोनों में वेरी कर रहा था। तब ऐसे ही हम लोगों ने इक्वेशन को फोर जो है उसको लिया और उसको हम लोगों ने फाइव टी से दोनों साइड से डिवाइड कर दिया, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो हम लोगों का इक्वेशन कुछ आ जाएगा minus h cut square upon two m del two psi upon del x square plus v psi is equal to E psi. जब हम लोग इसको कुछ रीअरेंज करेंगे तो हम लोगों का जो इक्वेशन है कुछ इस तरीके से दिखेगा। और जब हम लोग इसको h cut square upon two m से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब two m by h cut square से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हम लोगों का time independent Schrodinger wave equation निकल आएगा।